हेलो दोस्तों, welcome back to my channel, this is Prachi और आज एक्सप्लेन करने वाली हूँ एक जलपरी की खूबसूरत कहानी को। सो गाइस, मूवी की स्टार्टिंग में हमें कुछ मछुआरों को यानी कि फिशर्समैन को दिखाया जाता है और हम देखते हैं कि वो दो मछुआरे समुद्र के किनारे जाते हैं, लेकिन इनके इरादे कुछ नेक नहीं लग रहे थे क्योंकि वो साधारण मछुआरों की तरह वहाँ पर मछली पकड़ने के लिए नहीं गए थे, बल्कि उनका मकसद तो कुछ और ही था। और अब कुछ समय बाद ये पता चलता है कि वो मछुआरे उस जगह पर एक खास उद्देश्य से आए हुए थे, तो उनका मकसद तो दरअसल एक जलपरी को पकड़ना था। और अब वो मछुआरे जाल डालकर वहाँ पर बैठ जाते हैं और जलपरी का इंतजार करने लग जाते हैं ताकि जलपरी को पकड़ सके वो लोग। लेकिन वहीं कुछ दूरी पर हमें एक और आदमी दिखाया जाता है और ये आदमी एक दूसरी बोट पर दूरबीन से उन पर नजर रख रहा था। फिर बहुत समय बीत जाता है लेकिन उन मछुआरों को कुछ भी नहीं मिलता है और वो आपस में ही सवाल करने लग जाते हैं कि क्या हम यहाँ पर आकर सही कर रहे हैं। लेकिन कुछ समय बीतने के बाद, बहुत सारा इंतजार करने के बाद फिर फाइनली हम देखते हैं कि उन्हें उम्मीद की एक किरण नजर आती है। वहाँ उन मछुआरों को अपने जाल में कुछ हलचल महसूस होती है और वो उस जाल को ऊपर खींचने लग जाते हैं। और अब उन मछुआरों की खुशी को कोई ठिकाना ही नहीं था, क्योंकि जब वह जाल को ऊपर उठाते हैं तो वो देखते हैं कि उसमें एक सचमुच की जलपरी थी। जी हाँ दोस्तों, उसमें एक मरमेड फंस गई थी जिसका ऊपरी शरीर तो इंसानों की तरह था, मगर उसका निचला शरीर बिल्कुल किसी मछली की तरह ही लग रहा था। और ये सब कुछ देखकर वो मछुआरे बहुत ज्यादा खुश हो जाते हैं। और यही नहीं, वो दूसरा आदमी जो कि उन्हें बोट से देख रहा था वो भी ये सब कुछ देखकर काफी हैरान हो जाता है और उसे अपनी आंखों पर भरोसा ही नहीं हो रहा था। वो दोनों ही फिशरमैन मरमेड को खींचकर अपनी नाव पर ले जाते हैं और अब उन लोगों में बहुत ही ज्यादा उत्सुकता थी क्योंकि उन्होंने पहले कभी इस तरह का कोई जीव देखा ही नहीं था अपनी जिंदगी में। फिर वो सोचने लग जाते हैं कि उसके साथ क्या किया जा सकता है। वो पहले तो उस जलपरी को देखते हैं, फिर उसे परेशान करना शुरू कर देते हैं। वो उसे बहुत ज्यादा मारते हैं और उसे बहुत ज्यादा टॉर्चर कर रहे होते हैं। और उन मछुआरों में से एक मछुआरा जलपरी के पास जाता है और उसे रस्सी से बांधने की कोशिश करने लग जाता है, लेकिन जलपरी उसे काबू में नहीं आती है और वो बहुत ज्यादा कोशिश करता है, मगर वो जलपरी उसकी काबू से बाहर हो जाती है, जहां वो उस आदमी पर अपनी पूंछ से हमला करती है और जलपरी फिर से पानी में वापस चली जाती है। फिर मछुआरे अपने माथे पर हाथ रखकर पछतावा करने लग जाते हैं, लेकिन क्योंकि मछुआरों ने जलपरी के ऊपर रस्सी बांध रखी थी और इसलिए जैसे जलपरी समुद्र में जाती है तो मछुआरे भी उसके पीछे पीछे समुद्र में चला जाता है, जहाँ वो इस तरह से समुद्र में डूबने लग जाता है। पर उसका दूसरा साथी मछुआरा जो कि थोड़ा सा सनकी था, वो गुस्से में आकर जलपरी को मारने के लिए समुद्र में अंधाधुंध गोलियां चलाने लग जाता है। मगर लेकिन वो मरमेड भी काफी ज्यादा चालाकी से तैरने लगती है और उन मछुआरों की वजह से अब गोली उसके साथी मछुआरे को लग जाती है और इसे देखकर वो मछुआरा ठान लेता है कि अब इस जलपरी को जरूर पकड़ लूंगा। जहाँ वो बहुत ज्यादा कोशिश करने लगता है और वो जलपरी को पकड़ने में फिर कामयाब हो जाता है। वो उसे अपने जाल में दबोच लेता है और मरमेड को समुद्र से बाहर अपनी नाव में वापस लेकर आता है और हम उस दूसरे आदमी को देखते हैं जो कि उन मछुआरों पर नजर रखे हुआ था कि उसने भी ये सब कुछ देख लिया था जो कुछ वहाँ पर हो रहा था और उसे पता चल चुका था कि उस नाव में सिर्फ एक ही मछुआरा है और उसकी नाव में एक जलपरी भी है। वो इस मौके का फायदा उठाता है और चुपके से उस नाव में चला जाता है जिस नाव में फिशरमैन और मरमेड थी। वहाँ वो उस बोट में जाकर छुप जाता है। फिर नेक्स्ट सीन में हम उसी सनकी फिशरमैन को देखते हैं जो कि अब बहुत ज्यादा पागल सा हो गया था और वो जलपरी के ऊपर बहुत ज्यादा अत्याचार कर रहा था और उसे बहुत ज्यादा परेशान भी कर रहा था। और इतना ही नहीं दोस्तों, यहाँ पर हम एक दर्दनाक नजारा भी देखते हैं कि वो सनकी फिशरमैन इतने से ही कुछ नहीं होता, वो अब उस मरमेड की पूंछ को एक कुल्हाड़ी से बहुत दर्दनाक तरीके से काट कर अलग कर देता है। वो बेचारी मरमेड चिल्लाती ही रह जाती है और उसका आधा शरीर अब पूरी तरह से कट चुका था। उस मरमेड को इंसानी भाषा नहीं आती थी और इसलिए वो अपने दुख को किसी भी तरह से बयान नहीं कर सकती थी और वो अंदर ही अंदर बहुत ज्यादा दुखी हो रही थी। वो बहुत ज्यादा रोने लग जाती है और उस मछुआरे को हम देखते हैं जहाँ उसे अपने जहाज पर कुछ हलचल महसूस होती है और जब वो अपने जहाज के अंदर जाकर ढूंढने की कोशिश करता है तो वो हैरान हो जाता है क्योंकि उसे अपने जहाज में वही आदमी मिलता है जो कि उन पर नजर रखे हुए था। जहाँ वो अपनी गन निकालकर उस आदमी के ऊपर गन पॉइंट करता है और उसे सवालात करने लग जाता है कि तुम क्या चाहते हो। वो आदमी उसे बताता है और कहता है कि तुम मुझे नहीं जानते, मैं एक डॉक्टर हूँ और मैं एक मनोचिकित्सक भी हूँ, यानी कि एक ऐसा डॉक्टर जो कि इंसानी मानसिक गतिविधियों के ऊपर नजर रखता है। जहाँ वो ये भी कहता है कि मैं तुम्हारे साथ एक सौदा करना चाहता हूँ जिससे शायद तुम्हारी जिंदगी पूरी तरह से बदल जाएगी। वो कहता है कि तुम्हारे पास जो मरमेड है मैं उसे खरीदना चाहता हूँ और इसके बदले में मैं तुम्हें अच्छा खासा दाम भी देने के लिए तैयार हूँ। यहाँ इस तरह से वो आदमी उस मछुआरे को बहलाने की कोशिश करता है क्योंकि उसने उसके ऊपर गन पॉइंट करके रखी थी और उसे अपनी जान बचाकर वहाँ से जाना था। फिर वो डॉक्टर समझ जाता है कि ये मछुआरा सनकी है, यानी कि पागल है और इसे किसी भी तरह से समझाया नहीं जा सकता है और इसलिए वो मौका ढूंढता है और जैसे ही उसे मौका मिल जाता है वो उस मछुआरे को ओवर पावर करके उसे कुल्हाड़ी से मार देता है। और फिर हम देखते हैं कि वो डॉक्टर उस मरमेड के आधे शरीर को अपने साथ में लेकर जाता है क्योंकि वो जलपरी के ऊपर research करना चाहता था। डॉक्टर जलपरी को एक रूम में बंद कर देता है और उसके ऊपर एक कैमरे से नजर रखने लगता है, जहां वो एक बहुत ही ज्यादा आश्चर्यचकित करने वाले नजारे को देखता है जो कि उसको पूरी तरह से हैरान कर देता है। वो देखता है कि जलपरी का शरीर धीरे धीरे बदल रहा है और उसके शरीर का निचला हिस्सा जो कि मछुआरे ने काट दिया था वो फिर से ग्रो होने लग गया है और अब वो मछली की तरह ही नहीं बल्कि इंसानी पैरों की तरह ही दिख रहा था, यानी कि अब वो जलपरी इंसानों की तरह बदलने लग गई थी और उसके इंसानों की तरह ही पैर आ गए थे। डॉक्टर ये सब कुछ देखकर बहुत ज्यादा हैरान था क्योंकि यहाँ उसे एक नई बात पता चल रही थी कि ये जलपरी अगर समुद्र के बाहर आ जाए तो ये इंसानों की तरह भी चल सकती है और रह सकती है। और डॉक्टर को ये बात जानकर बहुत ज्यादा खुशी होती है, लेकिन जलपरी पूरी तरह से जिंदा थी और उसके इंसानों की तरह पैर आ गए थे और उसे इस बात का पता ही नहीं था। वो तो कुछ जानती ही नहीं थी कि इन्हें किस तरह से इस्तेमाल किया जा सकता है।
वो हर वक्त रिंग पर ही रहती थी, वहाँ से नहीं जाती थी। और गाइस यहाँ पर हमें ये पता चलता है कि ये डॉक्टर भी एक सनकी था और उसने उस जलपरी की तरह ही और भी लड़कियों को जगह पर बंद करके रखा था, जहाँ वो इन सब पर होने वाले मानसिक तनाव पर research कर रहा था और उसे यही सब अच्छा लगता था। और वो उस जलपरी को भी वहाँ पर कैद कर लेता है। और हम देखते हैं कि उस जगह पर कुछ लड़कियाँ मौजूद थी, जिनमें से एक लड़की जून होती है और जो कि बहुत ही ज्यादा अजीब तरह की हरकतें कर रही होती है और अजीब तरह से अपने आप से ही बातें कर रही थी। दरअसल उसका ये कहना था कि उसे कोई दिखाई देता है जिससे वो बात कर सकती है। जून जिस लड़की से बात करती थी उसका कहना था कि उसके अलावा उसे शायद कोई देख ही नहीं पा रहा है। और लेकिन जब वो जलपरी उस जगह पर पहुंचती है तो हैरानी की बात तो ये थी कि जून के अलावा जलपरी को भी वो लड़की दिखाई देती है और वो उससे इंटरेक्ट होती है। फिर हम डॉक्टर को देखते हैं जो कि कैमरे के जरिए इन सारी लड़कियों पर नजर रख रहा था, जिसके जरिए हमेशा उसे पता चलता रहता था कि वो लड़कियां आखिरकार कर क्या रही हैं, क्योंकि वो उनके बिहेवियर पर research कर रहा था। और इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि जून और जलपरी को जो लड़की दिखाई देती थी वो दरअसल दस साल पहले ही मर चुकी थी और क्योंकि वो इस जगह पर होने वाले टॉर्चर को नहीं सह पाई थी, जिस कारण से वो यहीं पर मारी गई थी और उसके बावजूद भी उसकी आत्मा शायद यहीं पर ही रह गई है, जो अब सिर्फ जून और जलपरी को ही दिखाई देती है। और फिर हमें दिखाया जाता है कि उस जगह पर एक नर्स आती है जो कि जलपरी से बात करने की कोशिश करती है, लेकिन जलपरी को इंसानी भाषा तो आती ही नहीं थी और इसलिए वो उस नर्स को कोई भी जवाब नहीं दे पाती है और उसे साइन लैंग्वेज में बात करने लग जाती है। वो उस नर्स को कुछ बताने की कोशिश करती है पर नर्स उसकी पूरी बातों को समझ नहीं पाती है और जलपरी बताने की कोशिश कर रही होती है कि उसके साथ क्या क्या दुर्घटनाएं हुई हैं और वो किस तरह से यहाँ पर पहुंची है और डॉक्टर ने किस तरह से उस पर टॉर्चर किया है और ये सब बताने की कोशिश वो करती है, मगर वो नर्स कुछ भी समझ नहीं पा रही थी और वो एक लैंग्वेज एक्सपर्ट को यहाँ पर बुलाती है जो कि साइन लैंग्वेज को अच्छे से जानता था और वो जलपरी से बात करता है। जलपरी उससे अपने बारे में बताती है, साथ ही वो ये भी बताती है कि उसे एक लड़की दिखाई देती है जिससे कि वो बात कर सकती है, जो कि इनविजिबल लड़की है, जो कि सिर्फ मुझे और जून को ही नजर आती है। फिर जलपरी उस एक्सपर्ट को अपने बारे में सब कुछ बताने लग जाती है कि वो एक असली जलपरी है और ये उसकी दुनिया नहीं है, वो समुद्र की गहराइयों से आई हुई है और यहाँ पर उसे नहीं रहना है। जहाँ पर वो सारी आप बीती एक्सप्लेन करने लग जाती है कि किस तरह से फिशरमैन ने उस जलपरी की पूंछ को बेरहमी से काट दिया था और किस तरह से वो इन इंसानों की दुनिया में आ गई है। साथ ही वो कहती है कि हमारा शरीर बहुत ही ज्यादा अडेप्टेबल होता है, यही कारण है कि वो इंसानों की तरह बन चुकी है। जलपरी उन्हें ये भी बताती है कि ये सारी भाषाएं मैंने कहीं और से नहीं बल्कि इंसानों से ही सीखी हैं। वो कुछ मछुआरे थे जो कि समुद्र के किनारे आए हुए थे और वो इस तरह की भाषा में ही बात किया करते थे। फिर जलपरी उस लैंग्वेज एक्सपर्ट को बताती है कि मेरे साथ खामी ये है कि अब मैं शायद ही इस माहौल में जिंदा रह पाऊंगी क्योंकि मैं समुद्र की दुनिया से आई हूँ। हाँ, ये बात सच है कि मेरे इंसानों की तरह पैर आ चुके हैं, पर मैं अभी भी इस माहौल में रहने के लिए बिल्कुल भी अनुकूल नहीं हूँ।
शायद इन कारणों की वजह से मेरी मौत भी हो सकती है। और साथ ही साथ जलपरी उसे ये सच भी बताती है कि मुझे ये मालूम है कि यहाँ पर एक जलपरी की बेटी भी मौजूद है, क्योंकि कुछ मछुआरों ने जलपरी को पकड़ा हुआ था और उन्हीं इंसानों के द्वारा कुछ बच्चे भी हुए थे और उन्हीं की तरह ही एक जलपरी की बच्ची यहाँ पर मौजूद है। और अब नर्स और एक्सपर्ट जलपरी की इन बातों को सुनते हैं तो उन्हें यकीन नहीं आता है कि उनको ऐसा लगता है कि ये सब कुछ मनगढ़ंत कहानियां हैं और शायद वो जलपरी किसी तरह के मानसिक विकार का शिकार हुई है, जिस वजह से वो इन सारी कहानियों को अपने दिमाग में ही रच रही है और उन्हें उसकी बातों पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं हो रहा। नर्स को लग रहा था कि शायद उन्हें किसी तरह से उसकी मदद करनी चाहिए और वो उसकी हेल्प करने के बारे में सोचती है, पर उसे समझ में नहीं आता कि वो उसकी हेल्प कैसे कर सकती है। जहाँ ये सारी बातें डॉक्टर के कानों तक पहुंच जाती हैं तो उसे पता चल जाता है कि उस जलपरी ने अपनी सच्चाई सबको बताने की कोशिश करी है। उसे ये बात बिल्कुल अच्छी नहीं लगती है और फिर वो जलपरी के पास जाता है और उसे बहुत ही बुरी तरह से मारता है और उसे घसीटते हुए एक रूम में लेकर जाता है। सभी लोगों से वो उसे अलग करके बंद कर देता है ताकि जलपरी अब किसी को भी कुछ ना बता पाए, क्योंकि डॉक्टर नहीं चाहता था कि जलपरी उसके पास से कहीं और चली जाए और उसकी research अधूरी ही रह जाए। फिर वो लड़की जो कि सिर्फ जलपरी को ही दिखाई देती थी, यानी कि जो इनविजिबल गर्ल थी, वो जलपरी के साथ उस रूम में चली जाती है जहाँ पर उसे डॉक्टर ने बंद करके रखा हुआ था जलपरी के साथ। अब जो कुछ भी हो रहा था वहाँ पर मौजूद सभी लड़कियों को ये देखकर बहुत ही बुरा महसूस होता है। उन्हें लगता है कि एक जलपरी के साथ में ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए, उसके ऊपर इतने सारे टॉर्चर नहीं करने चाहिए, क्योंकि पहले से ही उसने बहुत सारा दर्द झेल रखा है और अब शायद उससे ये सारी चीजें बर्दाश्त नहीं हो पाएंगी और इन सब में उसकी मौत भी हो सकती है। सो इसलिए उनमें से एक लड़की फैसला करती है कि अब वो मरमेड से मिलकर आएगी और सारी बातों को समझा देगी। फिर वो जलपरी से मिलने के लिए उसी बेसमेंट में जा रही होती है जहाँ पर उस लड़की की स्पिरिट आकर उसे रोकने की कोशिश भी करती है, क्योंकि वहाँ पर डॉक्टर ने एक बहुत ही खतरनाक डॉग को जलपरी की रखवाली के लिए रखा हुआ था, लेकिन उस लड़की की स्पिरिट उसे दिखाई नहीं दे रही थी और इसलिए वो वहाँ पर चलती जाती है जहाँ पर वो डॉग बहुत ही बेरहमी के साथ उस लड़की को मारकर जिंदा ही खा लेता है। जहाँ जलपरी सब कुछ देख लेती है और वो अपने पैरों का इस्तेमाल करती है और वहाँ से चलकर खिड़की के पास जाती है। वहाँ से कूद कर वो भाग जाती है। सारी लड़कियाँ जलपरी को देखकर खिड़की से भागने लग जाती हैं, लेकिन डॉक्टर जिस कैमरे से उन पर नजर रखे हुए था वो उन सबको भागते हुए देख लेता है और अपनी गन लेकर उनका पीछा करते हुए जंगल में चला जाता है, जहाँ पर जलपरी देखती है कि वहाँ एक नदी है जो कि बस सूखने ही वाली थी। जलपरी को पानी देखकर बहुत ज्यादा अच्छा लग रहा था क्योंकि उसने बहुत दिनों बाद पानी देखा था और वो बहुत ज्यादा खुश हो गई थी। वो उसमें जाकर तैरने लग जाती है जहाँ पर उसके पैर भी वापस आ जाते हैं। फिर वो लड़कियां वापस उसी जगह पर चली जाती हैं क्योंकि बहुत भूख और ठंड की वजह से वो बहुत ज्यादा परेशान हो गई थी। और अब जलपरी देखती है कि उसकी पूंछ भी वापस से उग आई है क्योंकि वो पानी में थी।
डॉक्टर जलपरी को देख लेता है और गुस्से में अपनी गाड़ी से ही उसे उड़ा देता है और इस तरह से उसे नर्स और बाकी की लड़कियां भी देख लेती हैं और उसकी हकीकत यानी कि उसकी सच्चाई सबके सामने आ जाती है और सबको पता चल जाता है कि वो एक जलपरी ही है और वो सच बोल रही थी। फिर डॉक्टर जलपरी को अपनी नाव में लेकर आता है ताकि वो वहाँ पर उसे आराम से मार सके और उसे कोई भी ना देख पाए। लेकिन वो नर्स वहाँ पर पहुँच जाती है और गोली मारकर डॉक्टर को घायल कर देती है क्योंकि उसे डॉक्टर की सारी सच्चाई पता चल गई थी। अब नाव में पानी भरने लग जाता है और मरमेड सभी लड़कियों को बचाते हैं। फिर जलपरी उन्हें उस लड़की की बॉडी पे दिखाती है जिसकी स्पिरिट उसे और जून को दिखाई पड़ती थी। फिर हम देखते हैं कि वो डॉक्टर अभी भी जिंदा है और जलपरी अब उसे डुबोकर वहीं पर मार देती है और अब सब लड़कियां सेफ हो गई थी, वो सब की सब आजाद थी। फिर जहाँ मरमेड उन्हें बताती है कि जून भी एक मरमेड की बेटी है और अब वो स्पिरिट सबको देखने लग जाती है। एंड गाइस यहीं पर इस ब्यूटीफुल मूवी का द एंड हो जाता है। तो अब आप मुझे comment करके बताइएगा कि आपको इस खूबसूरत मरमेड की कहानी कैसी लगी और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन और साथ ही ये वीडियो पसंद आया होगा तो मेरी इतनी मेहनत के लिए एक छोटा सा लाइक कर दीजिएगा ताकि मुझे और भी ज्यादा मोटिवेशन मिल सके।